तो नमस्कार है दोस्तों, welcome है गाइस आप सभी का। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सिविल सर्विस 2021-22 का PRELIMS, MAINS और फाइनल का कटअप कितना गया। ठीक है, कल रिजल्ट आ गया है, यानी कि 30 तारीख को, 30 मई को रिजल्ट आया। अब आइए देखते हैं, एक मिनट रुकिएगा। हाँ, तो आपका रिजल्ट 30 मई का आ गया और देखिए कटअप भी। अब इसी तरह के 5 जून को आपका एग्जाम है, देख लेते हैं सबसे पहले तो civil service examination 2021 minimum qualifying marks पहला है, आ, मतलब आराम से पढ़ते जाएंगे धीरे धीरे सारा कुछ। In the in the civil service examination 2021 the minimum qualifying standard, मतलब कि आपका कटअप है, डायरेक्टली बोलिए यार कटअप कितना गया। तो सबसे पहले देखते हैं एग्जाम। एग्जाम इसमें तीन है आपके एग्जाम तो दो ही हुए हैं, PRELIMS, MAINS और फाइनल। इन तीनों को हम लोग देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं जनरल का। तो जनरल में गया है दोस्तों आपका प्री में, और प्री में जो है एक ही पेपर को जोड़ा जाता है, जीएस पेपर 1 को, अभी उसको भी जानेंगे। तो 200 में से कुल 87.54 गया है आपका कटअप। उसके बाद देखते हैं MAINS का। तो MAINS में आपका 745, 745 गया है कटअप MAINS का, जो आपका रिटर्न देना होता है। और फाइनल में गया है आपका मेरिट के लिए 953, यानी कि 953। ईडब्ल्यूएस का देखिए, ईडब्ल्यूएस का है 80.14 प्री के लिए, MAINS के लिए आपका 713, 713 और फाइनल है आपका 916, 916। ठीक है, ओबीसी का कटअप देखिए जो कि इंपॉर्टेंट होता है, मैक्सिमम कैंडिडेट ओबीसी होते हैं। ओबीसी का है 84.85%, 84.85%। उसके बाद MAINS में गया है ओबीसी का कटअप 707, जो कि 707 है, और फाइनल में 910, 910 गया है फाइनल कटअप ओबीसी का। एससी का कटअप देख लीजिए, तो एससी का कटअप आपका 75.41% है। MAINS में एससी का कटअप 700 गया है, 700, और फाइनल में 886 गए हैं, 886 कटअप फाइनल में मेरिट के लिए। अब हम बात कर लेते हैं एसटी का। तो एससी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब का गया है कटअप आपका 70.71%। उसके बाद MAINS के लिए एसटी और एससी दोनों का कटअप सेम गया है 700 700। फाइनल में गया है इनका 883, यानी कि एससी से 3 मार्क्स कम। अब देख लेते हैं पीडब्ल्यूडी। तो पीडब्ल्यूडी का है प्री में आपका 78.02%, उसके बाद MAINS में 668%, एसटी से भी कम गया है जी, और पीडब्ल्यूडी 1 का है ये। उसके बाद फाइनल में गया है आपका फिर एसटी से ज़्यादा चला गया है, इसमें है 892।
देखिए पी डब्ल्यू डी टू का इसी तरह का है, पी डब्ल्यू डी टू का है 67 प्री में, मेंस में 712 और फाइनल में है 932। उसके बाद देख लेते हैं तो हमारा है पी डब्ल्यू डी थ्री का 43 नंबर गया है, मात्र 43 यार <laughs> 43, तो 43 गया है प्री में, मेंस में 388, बाप रे इतना कम, 388 दोस्तों, ओनली 338 मार्क्स से इनका मेंस निकल गया है। और फाइनल सिलेक्शन हुआ है इनका 689, जबकि यहाँ पे देखिए आप लोग जनरल का 953 है यार, 953, और इनका है 689, छः सौ नवासी। पी डब्ल्यू डी फाइव का देखिए तो इनका है प्री में कटअप गया है 45.80। उसके बाद पी डब्ल्यू डी का, पी डब्ल्यू डी फाइव में गया है 560 और आपका इसका मेंस में अच्छा खासा कटअप चला गया है 701। तो ये था आपका कटअप। अब हम बात कर लेते हैं कुछ अन्य चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पे देखिए cut off of mark, cut off marks on the basis of GS paper 1, जो आपका जनरल स्टडी पेपर 1 होता है केवल उसी को जोड़ा जाता है। जीएस पेपर 2 जिसे आप लोग सी सेट के नाम से भी जानते हैं, वह क्वालिफाइंग नेचर का होता है, 33% लाने होते हैं रूल 15 के अकॉर्डिंग, सिविल सर्विस रूल 15 के अकॉर्डिंग, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि subject to 10% marks in each of the 7 आपका जो कॉम्पिटिटिव पेपर्स होते हैं, जैसे कि एसए हो गया, एसए का एक पेपर, जीएस पेपर 4 5 हो गए और 2 ऑप्शनल, इन सभी में आपको 10-10% मार्क्स मिनिमम लाने ही होते हैं मेंस में, ठीक है। तो ये हो गया आपका मिनिमम लाने ही होते हैं, लेकिन कटअप आपका इसमें तय करेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है पॉइंट नंबर 2 कि अगर पहले हम इंग्लिश को पढ़ते हैं, मतलब यह बोलना चाह रहा है कि अगर दो कैंडिडेट का मार्क्स सेम आ जाए, ठीक है, दो कैंडिडेट का मार्क्स सेम आ जाए तो उस समय क्या होगा, उस समय जो है तय आपका करेगा कि आपके इंटरव्यू में किसका मार्क्स ज़्यादा आया है उसको आगे कर देगा। अगर इंटर में भी मार्क्स दोनों का सेम है, उस स्थिति में जिसका उम्र ज़्यादा होगा, जिसका एज ज़्यादा होगा, उसे आगे कर दिया जाएगा, ये इन्होंने बताया है। और compulsory paper included essay, general study paper 1 2 3 4 और आपका जो है ऑप्शनल 2 होते हैं और एक होता है एथिक्स का, एथिक्स इसी में मैच कर जाएगा। तो ये थे आपके कटअप्स जो कि सिविल सर्विस 2021-22 के लिए था। अब दीजिए एग्ज़ाम आप लोग, चलिए हम भी मिलते हैं एग्ज़ाम में। अब देखते हैं नेक्स्ट ईयर का कटअप क्या आएगा। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना है, चाहे मेंस का चाहे प्रीलिम्स का, तो आप हमारे चैनल पे जाकर के विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको ईजिली अवेलेबल करा दिए गए हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाले सेक्शन में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे सी सेट का हो, चाहे आपका जी एस पेपर 1 हो, चाहे मेंस हो, चाहे एथिक्स हो, कुछ भी हो। And thank you, best of luck, अच्छे से एग्जाम दीजिए।